हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। बच्चों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chapter number sixteen MP board class seventh Hindi की। और इससे पहले मैंने पंद्रह लेसन, जो लास्ट लेसन था आपका पंद्रहवा छोटा जादूगर, वहाँ तक के Question Answer को कवर करा दिया था। इस वीडियो में हम देखते हैं सिक्सटीन लेसन, ठीक है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। और I hope कि आपने चैप्टर पढ़ लिया होगा। चैप्टर की स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक छोटी बच्ची रहती है, उसका नाम है नरबदी, ठीक है। तो वो विंध्याचल की जो पर्वत श्रेणियाँ हैं वहीं पर रहती, अमरकंटक। तो बच्चों उसके जो पिताजी थे वो लकड़हारा थे, लकड़ी काटते थे। तो वो बच्ची भी उनके साथ जाती थी फल फ्रूट जो जंगलों से इकट्ठे करने के लिए। एक समय ऐसा आता है कि बहुत गर्मी का मौसम था, प्यास लगती है दोनों को, तो बच्ची को भी प्यास लगती है, पिताजी को भी। तो वो क्या करते हैं, उसके पिताजी बच्ची को एक जगह बैठा के पानी ढूँढने के लिए निकल जाते हैं। लेकिन अपने पिताजी की इस बेचैनी को देखकर वो भगवान से प्रार्थना करती है कि हे प्रभु, कुछ ऐसा कीजिए कि जिससे मेरे पिताजी का जो कष्ट है, क्योंकि वो मेरे लिए इतना दुख सह रहे हैं, मुझे प्यास लगी है, तो वो इस उनको भी प्यास लगी है एक्चुअली में, तो वो पानी ढूँढने के लिए इधर उधर जा रहे हैं, तो इसके लिए कुछ निवारण कीजिए। तो वो जो है, वो लड़की जो है नरबदी, वो नर्मदा नदी का जो है झरना निकल जाता है वहीं से जहाँ वो बैठी रहती है, मतलब वो जो है नर्मदा का रूप ले लेती है। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। आप चलते हैं सीधे इसके Question Answer पर। देखो बच्चों, नरबदी कौन थी? तो नरबदी मैकल पर्वत के घने जंगलों में एक गांव में दुग्गन रहता था। नरबदी उसकी बेटी थी, ठीक है। नरबदी अपने पिता के साथ रहती थी। मतलब आप इतना भी लिख सकते हैं कि नरबदी दुग्गन की बेटी थी, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है, पिता के साथ नरबदी कहाँ रहती थी? तो देखो बच्चों, नरबदी अपने पिता के साथ जनजातियों के एक गांव में रहती थी। यह गांव आठ दस झोपड़ियों का गांव था, ठीक है। अगला है, दुग्गन सुबह सुबह पहाड़ की दिशा में क्यों चल पड़ा? तो बरसात आने वाली थी। दुग्गन की झोपड़ी की मरम्मत के लिए बांस की जरूरत थी, बांस की। दुग्गन बांस लेने के लिए सुबह सुबह पहाड़ की दिशा में चल पड़ा। मतलब आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख सकते हैं, दुग्गन बांस लेने के लिए सुबह सुबह पहाड़ की दिशा में चल पड़ा। नरबदी झरना क्यों बन गई? देखो बच्चों, नरबदी अपनी प्यास के कष्ट को भूल गई। उसकी आंखों के सामने परेशान पिता का चेहरा आ गया। उसकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। वह अपने पिता को देवता, अपने पिता से, सॉरी, अपने देवता से मन ही मन प्रार्थना करने लगी कि हे ईश्वर, उसके पिता की रक्षा करें, क्योंकि उनका प्यास से बुरा हाल है। तुम मेरे प्राण ले लो, लेकिन मेरे पिताजी के प्राण बचा लो। इसके साथ ही नरबदी वहां से अदृश्य हो गई और झरने के रूप में वहां से प्रकट हो गई। अब जैसा भी आपकी समझ में आए उस तरह से आप लिख सकते हैं। लोक कथा के अनुसार नरबदी के कारण किस नदी का जन्म हुआ? तो बच्चों आपको पता है, नर्मदा नदी जो हमारे मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है, उन्हीं का जन्म हुआ। अगला है, निम्नांकित कथनों का आशय स्पष्ट करें। सबसे पहले उसकी आंखों के सामने पिता का परेशान चेहरा घूम रहा था, तो आपको लिखना है कि नरबदी को उसके पिता दुग्गन का चेहरा स्पष्ट दिखाई दे रहा था।
उसके चेहरे से दुग्गन की परेशानी भी झलक रही थी। यहाँ से लेकर यहाँ तक, बस इतना ही आपको दो लाइन में इसको कवर कर देना है। दूसरा है, मैं तुम्हारी प्यास बुझाने के लिए झरना बन गई हूँ। तो इसका आशय है, नरबदी ने अपने परेशान और प्यासे पिता दुग्गन के लिए जल प्राप्त कराने वाले झरने का रूप धारण कर लिया। अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति तो आप आराम से क्वेश्चन जब चैप्टर को पढ़ेंगे तभी कर देंगे। पहले मैं तब घने जंगलों से घिरा था, कौन सा? मैकाल पर्वत, ठीक है। दुग्गन ने उसे किसकी तरह पाला? माँ की तरह पाला, क्योंकि उसकी माँ ही नहीं थी, ठीक है। लोक कथा है, प्रचलित है, माना जाता है, हो सकता है ऐसा नहीं हुआ हो। दुग्गन के हाथ अपने उठकर जुड़ गए तो क्या? प्रार्थना, ठीक है। मैं तुम्हारी प्यास बुझाने के लिए बन गई हूँ, क्या? झरना। और इस जंगल में अब कभी कोई आदमी प्यास से जान नहीं देगा, प्यास, ठीक है। भाषा अध्ययन चलते हैं। भाषा अध्ययन में क्या कहा गया है? निम्नलिखित शब्दों के सामने कुछ शब्द दिए गए हैं, इनमें से प्रत्येक के सामने दो दो पर्यायवाची आपको लिखना है, ठीक है। तो देखो बच्चों, दो दो पर्यायवाची आपको सामने दिख रहे हैं। पानी का हो जाएगा नीर और जल, तालाब का हो जाएगा सरोवर ताल, पर्वत का हो जाएगा पहाड़ और गिरी, गणेश का हो जाएगा गणपति लंबोदर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, भाषा अध्ययन, निम्नलिखित सब गद्यांश में यथास्थान विराम चिन्ह का उपयोग करना है। यहाँ पर आपको जो पहला पैराग्राफ दिया गया है, कहीं भी कोई भी चिन्ह का उपयोग नहीं है जो लगते हैं, लेकिन आपको जो दूसरा आंसर में दिया गया है, यहाँ पर देखो वह के बाद कोमा लगा है, कोमा लगा है, ठीक है। यहाँ जो विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा है, तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया क्वेश्चन नंबर थ्री, भाषा अध्ययन, निम्नलिखित शब्दों को सही क्रम करके सार्थक शब्द बनाइए। सार्थक शब्द बनाना, जैसे मुस्कुराने की कोशिश नरबदी ने की, तो नरबदी ने मुस्कुराने की कोशिश की, इसको इस तरह से लिख सकते हैं। चुकी थी थक वह बुरी तरह, तो वह बुरी तरह छक चुकी थी। थी वाली बरसात आने, तो बरसात आने वाली थी। वह हो चिंतित उठाना नरबदी को वहां पाकर, तो नरबदी को वहां ना पाकर वह चिंतित हो उठा। रही थी वह नरबदी, तो नरबदी बह रही थी, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है, दिए गए संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण अव्यय उदाहरण के अनुसार विशेषण बनाइए। तो देखो बच्चों, धन का हो जाएगा धनी, सुख का सुखी, ज्ञान का ज्ञानी, दान का दानी, बल का बली और गुण का गुणी। इस तरह से आपने संज्ञा शब्द है उनकी आपने विशेषण शब्द बना दिया, ठीक है। अच्छा, सर्वनाम यह वह कौन जो उत्तर, देखो यह का ऐसा, वह का वैसा, कौन का कैसा, जो का जैसा, ठीक है। क्रिया पढ़ना, पढ़ना का बनाएंगे आप पढ़ाकू, लड़ना का लड़ाकू, झगड़ना का झगड़ा झगड़ालू और बेचना का बिकवाल। अब यह बनाएंगे आगे का अगला, पीछे का पिछला, बाहर का बाहरी, ऊपर का ऊपरी। क्वेश्चन नंबर पांच में है, नीचे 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 बनी तालिकाओं में दिए गए उदाहरण के अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। आपको एक तालिका दी गई किताब में, उसके अनुसार से आत्मसमर्पण, तो इसको सामने आपको लिख देना है आत्मसमर्पण, उसका अर्थ भी बताना है कि अपनों को दूसरों के हाथों सौंप देना। आत्म प्रशंसा मतलब स्वयं ही अपनी प्रशंसा करना, और आत्म गौरव तो स्वयं का गौरव, खुद पर गौरव करना। तो इस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। I hope कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही बच्चों, टेक केयर।